Hello everyone, welcome back to Bright Simple English. आज की इस video में हम सीखेंगे English sentences for daily use in Urdu and Hindi. आज की इस video में बहुत ही simple sentences है जो हम अपनी daily conversation में use करते हैं। तो इन sentences को आप अपनी daily conversation में use करके अपनी English को Enhance kijiye. तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास।
तो आज का हमारा पहला Sentence है, Feeding pigeons is a good deed. Feeding pigeons is a good deed. कबूतरों को दाना डालना नेक काम होता है। कबूतरों को दाना डालना नेक काम होता है। Feeding pigeons is a good deed. हमारा नेक्स्ट Sentence है, Did you feed pigeons today? Did you feed pigeons today? क्या आज आपने कबूतरों को दाना डाला? क्या आज आपने कबूतरों को दाना डाला? हमारा नेक्स्ट Sentence है, What should I cook for dinner? What should I cook for dinner? आज डिनर में क्या बनाऊं? आज डिनर में क्या बनाऊं? What should I cook for dinner? हमारा नेक्स्ट Sentence है,
आज बर्तन कौन धोएगा? इसको English में क्या कहेंगे आप? Who will do the utensils today? नहीं, ये गलत होता है। हम बर्तनों को यूटेंसिल्स कहते हैं, लेकिन हम जब Sentence में बोल रहे हैं English में तो हम ये कहेंगे Who will do the dishes today? ये सही होता है। Who will do the utensils today? ये गलत है। आज बर्तन कौन धोएगा? Who will do the dishes today? ये सही है। हमारा नेक्स्ट Sentence है, Your hair is so thick. Your hair is so thick. तुम्हारे बाल कितने घने हैं। तुम्हारे बाल कितने घने हैं। तो कई लोग English में इस तरह का Sentence बना देते हैं, Your hairs are so thick. Hairs are so thick ये गलत है, क्योंकि हमेशा English में हेयर सिंगुलर होता है, प्लूरल नहीं। तो आप हमेशा ये कहिए Your hair is so thick, ये मत कहिए Your hairs are so thick.
तुम्हारे बाल कितने घने हैं। Your hair is so thick. हमारा नेक्स्ट Sentence है, I have shaved my head. I have shaved my head. मैंने अपना सर मुंडवा लिया है। मैंने अपना सर मुंडवा लिया है। I have shaved my head.
Next, I am getting the head massaged. I am getting the head massaged. मैं सर की मालिश करवा रहा हूँ। मैं सर की मालिश करवा रहा हूँ। I am getting the head massaged. Next, how's the weather in your city? या फिर बोल सकते हैं how is the weather in your city? आपके शहर में मौसम कैसा है? आपके शहर में मौसम कैसा है? How's the weather in your city? Next, it is snowing in our city. It is snowing in our city. हमारे शहर में बर्फ़ पड़ रही है। हमारे शहर में बर्फ़ पड़ रही है। It is snowing in our city. आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स।
होप कि आपको आज का लेसन अच्छा लगा, कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा आज आपने। अगर आपको मेरी video अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको like share कर दीजिए, कमेंट भी कर दीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि मेरी लेटेस्ट अपडेट्स आपको मिलती रहें। फिर मिलते हैं नए यूज़फुल इंटरेस्टिंग सिंपल वीडियोस के साथ। Until then take care, thanks for watching.